Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, yasons Chemex Care limited का जिस आईपीओ का आज लिस्टिंग होने जा रही है, जिसमें लोग जानेंगे इसका लिस्टिंग गेन कितना मिलेगा, मतलब इसका परसेंटेज कितना मिलेगा लिस्टिंग में, और ये पॉजिटिव में होगा या निगेटिव में लिस्टिंग, और इसके प्राइस कितना होगा, लिस्टिंग प्राइस कितना होगा, स्ट्रैटेजी आज क्या अपनाना चाहिए, जो अलॉटीज है मतलब जिनको अलॉटमेंट हुआ वो इसको होल्ड करे या फिर सेल कर दे, और आज इसमें फ्रेश एंट्री लेना चाहिए या फिर नहीं। चलिए फ्रेंड्स, हम लोग इन सभी चीज़ों को डिस्कस करते हैं। तो देखिएगा, ये जो आईपीओ है तीन अगस्त आज के दिन लिस्टिंग होने जा रही है और इसका प्राइस बैंड रखा गया था फोर्टी रुपीज़ पर शेयर, थ्री थाउजेंड शेयर्स की लॉट साइज थी। Issue size twenty five twenty point five seven crore का इशू साइज था जो कि फ्रेश इशू किया जा रहा है। लिस्टिंग होने जा रही है N S E S M E, मतलब एन एस ई के एमर्ज प्लेटफॉर्म पर ये लिस्टिंग गाइस एन एस ई के एमर्ज प्लेटफॉर्म पर ये लिस्टेड होने जा रही है। जिसका यहाँ पे अगर इसके जो प्रमोटर है ना यस केमेक्स लिमिटेड, मतलब कि यस केमेक्स ऑलरेडी इस स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है और इसके प्रमोटर भी है, जो कि प्री इशू था seventy point one six percent का, और अब अलॉटमेंट होने के बाद, लिस्टिंग होने के बाद fifty one point four seven percent का होल्डिंग्स देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे गाइस अगर पी रेशियो देखें तो twenty two point four seven का देखने को मिल रहा है। आर ओ ई आर ओ सी बहुत ही लो है जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। डेट इक्विटी बहुत ही कम है। E P S two point four two rupees का, रिटर्न ऑन नेटवर्थ भी एवरेज है sixteen point five six percent का। ऑब्जेक्टिव क्या था, इंक्रीमेंटल वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट के लिए मीट करना चाह रही थी, जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए आईपीओ था। लेकिन गाइस इसमें डिमांड जो है बहुत ज़्यादा हुआ था, fifty nine point nine six times की सब्सक्राइब हुआ था। तो गाइस देखिए, कंपनी में डिमांड भी बहुत ज़्यादा हुआ था और इसके जीएमपी भी उतना कुछ खास ट्रेंड नहीं कर रहा है, अराउंड फाइव रुपीज़ का जीएमपी देखने को मिल रहा है, जिसके अकॉर्डिंग ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट की लिस्टिंग मिलने के चांसेस। लेकिन जिस तरह की डिमांड हुई है इस आईपीओ में, चांसेस है कि एक स्ट्रॉन्ग लिस्टिंग हो सकता है, मतलब twenty two twenty five percent की लिस्टिंग हो सकती है अगर मार्केट कंडीशन आज के दिन पॉजिटिव रहता है। तो गाइस अब हम लोग अगर बात करें कंपनी के बारे में, तो ये यस केमेक्स लिमिटेड का एक सब्सिडरी कंपनी जो कि लिस्टेड होने जा रहा है। कंपनी का बिजनेस जो है मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है, जिसमें कंपनी तीन तरह की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक है डाइज, पिगमेंट पेस्ट और एफएमसीजी प्रोडक्ट्स का। और ये डाइज सेगमेंट में जो कंपनी जो मैन्युफैक्चर करती है, basic dyes, reactive dyes, food colourants वगैरह जैसी वेराइटीज़ का जो है सो डाइज मैन्युफैक्चर करती है और अलग अलग तरह मल्टीपल शेड्स के डाइज भी जो है सो ऑफर करता है। ये लगभग कंपनी जो है सो तीन आ, मतलब कि क्लासीफाई किया गया, तीन कैटेगरी में जैसे क्लासीफाई किया गया मैन्युफैक्चरिंग, जो कि इसमें है नेचुरल डाइज, सिंथेटिक डाइज और सिंथेटिक ऑर्गेनिक डाइज का। कंपनी का खुद का एक ब्रांड भी है पी एल एक्स ओ। ये ब्रांड के अंदर ही कंपनी अपने सारे प्रोडक्ट्स का मार्केटिंग करती है। इस कंपनी का मैनु-, दो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है जो कि कंपनी का यहाँ पे फैसिलिटी है, और ये कंपनी जो है लगभग जो है दोनों अलग अलग फैसिलिटी है। एक पहला एक फैसिलिटी में कंपनी पिगमेंट ये डाइज वगैरह का और पिगमेंट पेस्ट का जो मैन्युफैक्चर करती है, और दूसरा फैसिलिटी में कंपनी जैसे F M C G products का मैन्युफैक्चर करती है। तो इसके अकॉर्डिंग जो प्राइस बैंड रखा गया था इस forty rupees per equity share का एक ठीक ठाक प्राइस पे I P O आई थी। अगर हम इसके फिनेंशियल्स को भी देखेंगे तो ट्वेंटी में ट्वेंटी पॉइंट फाइव करोड़ का एसेट्स, नाइनटीन करोड़ का रेवेन्यू, वन पॉइंट वन करोड़ का प्रॉफिट, ट्वेंटी वन में ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव करोड़ का एसेट्स, एटीन करोड़ का रेवेन्यू और वन पॉइंट टू करोड़ का प्रॉफिट।
22 में 27.7 करोड़ का एसेट्स, 26 करोड़ का रेवेन्यू और 1.59 करोड़ का प्रॉफिट है। और 23 में भी 27.5 करोड़ का एसेट्स, 41 करोड़ का रेवेन्यू, 3.4 करोड़ का प्रॉफिट है। मतलब कंपनी का प्रॉफिट लगातार एवरी फाइनेंशियल ईयर में इंक्रीज कर रहा है, क्वार्ट जो कि देख सकते हैं गाइस। अगर हम बात करें इस कंपनी का थोड़ा सा और जाने पॉइंट्स को, तो हम लोग यहाँ प्रॉस और कॉन्स देखेंगे, जो कि yasons Chemex Care जो है एक वाइड रेंज का जो है प्रोडक्ट्स केटर कर रही है अलग अलग इंडस्ट्रीज और सेक्टर्स को, और क्वालिटी और इनोवेशंस पर बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। ये कंपनी सब्सिडरी है yash Chemex लिमिटेड का, जो कि ऑलरेडी लिस्टेड है बीएसई के मेन बोर्ड प्लेटफॉर्म पे। और कंपनी का एवरेज परफॉर्मेंस था 20 से 22 तक, लेकिन 23 में एक सडन बूस्ट देखने को मिला, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइस। 22 तक कंपनी उतना कुछ खास ग्रोथ नहीं हुआ था, मतलब कि देख सकते हैं, और लेकिन 23 में कंपनी जो है एक सडन बूस्ट देखने को मिला है। तो ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन विटनेस कर रही है कंपनी की, रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों में ग्रोथ हुआ है। और ट्वेंटी थ्री का अर्निंग्स अकॉर्डिंग का वैल्यूएशन भी कंपनी का एक बहुत ही अच्छी वैल्यूएशन देखने को मिल रहा है, करंट वैल्यूएशन और पोटेंशियल भी इसका बहुत ज़्यादा इस रिफ्लेक्ट कर रही है। इसका कैश फ्लो अगर देखिएगा तो कैश फ्लो भी उतना कुछ खास नहीं है गाइस, इसका कैश फ्लो भी थोड़ा सा निगेटिव में देखने को मिल चुका है पास्ट में। अगर हम बात करें तो कंपनी डायरेक्टर्स प्रोमोटर्स एलएलपी पर कुछ ऑनगोइंग लीगल प्रोसीडिंग्स वगैरह चल रहे हैं और बहुत ज़्यादा वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट की ज़रूरत होती है, जो कि इस कंपनी को जो है यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि जिस तरह की बिजनेस है, इस मैन्युफैक्चरिंग करना होता है बिजनेस में, और मैन्युफैक्चरिंग के लिए गाइस वर्किंग कैपिटल का बहुत ज़्यादा अमाउंट चाहिए होता है। तो यहाँ पे कंपनी अगर ये मेंटेन नहीं कर पाती है फ्यूचर में तो कंपनी को बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ सकता है। प्लस कंपनी कोई भी सब एग्रीमेंट्स के साथ, मतलब कि कोई भी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के लिए जो है सो रॉ मटेरियल रिक्वायरमेंट जो होता है ना, उसका मतलब कि सप्लाई एग्रीमेंट अभी तक सिक्योर नहीं किया है, जिसके वजह से गाइस कंपनी को फ्लक्चुएशन हो सकता है, global commodity prices, raw potential raw material shortage हो सकता है, फ्लक्चुएशन हो सकता है, इसकी वजह से गाइस कंपनी को इम्पैक्ट पड़ सकता है। और जो ऑर्डर्स कंपनी को रिसीव होता है ना, उस टाइम कंपनी कोई भी बाइंडिंग एग्रीमेंट वगैरह कस्टमर्स के साथ नहीं करती है, जिसके वजह से कंपनी अगर कस्टमर्स और उनके मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स को क्लेम करने से मना कर देती है तो गाइस इस कंपनी को इम्पैक्ट पड़ सकती है। प्लस ये इन्वायरमेंटल हेल्थ और सेफ्टी रेगुलेशंस से भी जुड़ा हुआ है ये कंपनी, तो अगर इस चीज़ को भी फुलफिल नहीं कर पाएगी तो गाइस कंपनी को इम्पैक्ट पड़ सकता है। अगर हम इसके कुछ और डिटेल्स को जानें, देखिए कंपनी का आर ओ ई यहाँ पे 15.1% का, आर ओ सी 12% का है, और इसके कॉम्प्यू यहाँ पे जो है सो अर्निंग्स भी देखिएगा तो अदर इनकम में जो है 1.12 करोड़ का जो कौन सा, और डेटा डेज भी बहुत ज़्यादा हाई है 180 डेज का, जो कि एक तरह के समझिए तो कंपनी बहुत ज़्यादा रिस्की है। और ये वैल्यूएशन तो अच्छी है, लेकिन अगर ये लिस्टिंग गाइस 25 से 30% की होती है ना तो मैं कहूँगा आप इसमें एंट्री मत लीजिएगा। और अगर आपको 25 से 30% का भी अगर प्रॉफिट मिलता है, लेकिन gmp के अकॉर्डिंग तो उतना ज़्यादा लिस्टिंग मिलने के चांसेस नहीं है, लेकिन जिस तरह की इसमें सब्सक्रिप्शन हुआ है, इसमें इंटरेस्ट दिखाया गया इन्वेस्टर्स की तरफ से, तो चांसेस है कि कंपनी एक अच्छी लिस्टिंग दे सकती है। तो अगर ये 25 से 30% की लिस्टिंग मिलती है गाइस तो आप इसमें प्रॉफिट बुक करके निकल जाइएगा। और अगर उतना लिस्टिंग नहीं मिलता है तो थोड़ा सा वेट कीजिएगा, इसमें करे हो सकता है गाइस कि इसमें आने वाले टाइम में एक अच्छा रिटर्न दे सकती है, क्योंकि इसकी जो सब्सिडरी कंपनी है yash Chemex लिमिटेड, अगर इसके चार्ट पैटर्न को देखिएगा गाइस तो एक कांस्टेंट ग्रोथ देखने को मिला। यहाँ से देखिएगा तो एक साल के अंदर अंदर जो कि कंपनी जैसे एक अच्छी ग्रोथ हुआ है, जहाँ पे कंपनी जब भी यहाँ पे एक रेसिस्टेंस लिया वहाँ पे कंपनी हमेशा सपोर्ट ली है, और जब भी सपोर्ट लिया तो वहाँ से वापस से एक ब्रेकआउट भी देखने को मिला। इस कंपनी का आप देख सकते हैं कांस्टेंट ग्रोथ देखने को मिला yash chemex limited का। तो चांसेस है कि इस कंपनी में भी yasons में भी जैसे ग्रोथ हो सकती है अगर ये मेंटेन कर पाती है तो। लेकिन अगर फिनेंशियल कंपनी अच्छी मेंटेन नहीं कर पाएगी, जो अभी मेंटेन किया अगर इसी तरह का मेंटेन नहीं कर पाती है तो कंपनी को फ्यूचर में इंपैक्ट पड़ सकता है। लेकिन अभी के अकॉर्डिंग कंपनी में जैसे ग्रोथ देखने को मिला है। तो गाइस अगर आप लोग इसमें एंट्री लेने का सोच रहे हैं तो मैं कहूँगा आप अभी इसमें एंट्री मत लीजिएगा। और अगर आपने इसमें एंट्री लिया, आपको अलॉटीज है गाइस, आपको अलॉटमेंट हो चुका है, तो मैं कहूँगा गाइस आप इसको होल्ड कीजिए, लॉन्ग टर्म में अच्छी रिटर्न मिल सकती है, लेकिन रिस्क लेना पड़ेगा तभी आपको रिटर्न मिलेगी। क्योंकि गाइस वैसे भी स्टॉक एक्सचेंज में अगर आप रिस्क लेते तो ही आपको रिटर्न मिलता है, नहीं तो इसमें रिटर्न आपको उतना नहीं मिलता है रिस्क नहीं लेते हैं तो। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.